पृष्ठ संख्या उनासी।
मन्नू भंडारी, लोकप्रियता कभी भी रचना का मानक नहीं बन सकती। असली मानक तो होता है रचनाकार का दायित्व बोध, उसकी सरोकार, उसकी जीवन दृष्टि।
मन्नू भंडारी, एक कहानी यह भी।
मन्नू भंडारी, जन्म,
सन 1931 भानपुरा, मध्य प्रदेश।
प्रमुख रचनाएँ,
एक प्लेट सैलाब, मैं हार गई, तीन निगाहों की एक तस्वीर, यही सच है, त्रिशंकु, आँखों देखा झूठ, ये कहानी संग्रह है। आपका बंटी, महाभोज, स्वामी, एक इंच मुस्कान। राजेंद्र यादव के साथ ये एक उपन्यास है।
पटकथाएँ,
निर्मला, रजनी, स्वामी, दर्पण।
सम्मान।
हिंदी अकादमी दिल्ली का शिखर सम्मान, बिहार सरकार भारतीय भाषा परिषद कोलकाता, राजस्थान संगीत नाटक अकादमी और उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा पुरस्कृत।
मन्नू भंडारी हिंदी कहानी में उस समय सक्रिय हुई जब नई कहानी आंदोलन अपने उठान पर था। नई कहानी आंदोलन जो छठे दशक में था, में जो नया मोड़ आया, उसमें मन्नू भंडारी जी का विशेष योगदान रहा। उनकी कहानियों में कहीं पारिवारिक जीवन, कहीं नारी जीवन और कहीं समाज के विभिन्न वर्गों के जीवन की विसंगतियाँ विशेष आत्मीय अंदाज में अभिव्यक्त हुई हैं। उन्होंने आक्रोश, व्यंग्य और संवेदना को मनोवैज्ञानिक रचनात्मक आधार दिया। वह चाहे कहानी हो, उपन्यास हो या फिर पटकथा ही क्यों ना हो।
पृष्ठ संख्या 80। यहाँ आप मन्नू जी द्वारा लिखित एक पटकथा पढ़ने जा रहे हैं। पटकथा यानी पट या स्क्रीन के लिए लिखी हुई वह कथा रजत पट या फिल्म के स्क्रीन के लिए भी हो सकती है और टेलीविजन के लिए भी। मूल बात यह है कि जिस तरह मंच पर खेलने के लिए नाटक लिखे जाते हैं, उसी तरह कैमरे से फिल्माए जाने के लिए पटकथा लिखी जाती है।
कोई लेखक किसी भी दूसरी विधा में लेखन करके अपने लोगों तक अपनी बात नहीं पहुँचा सकता, जितना कि पटकथा लेखन द्वारा, क्योंकि पटकथा शूट होने के बाद धारावाहिक फिल्मों के रूप में लाखों करोड़ों दर्शकों तक पहुँच जाती है।
इस लोकप्रियता के चलते ही पटकथा लेखन की ओर लेखकों का भी पर्याप्त रुझान हुआ और पत्र पत्रिकाओं तथा पुस्तकों में भी पटकथाएँ छपने लगी हैं। प्रस्तुत पाठ में रजनी धारावाहिक की एक कड़ी दी जा रही है। रजनी पिछली सदी के नवें दशक का एक बहुचर्चित टीवी धारावाहिक रहा है। यह वह समय था जब हम लोग और बुनियाद जैसे सोप ओपेरा दूरदर्शन का भविष्य गढ़ रहे थे। बासु चटर्जी के निर्देशन में बने इस धारावाहिक की हर कड़ी अपने में स्वतंत्र और मुकम्मल होती थी और इन्हें आपस में गूंथने वाली सूत्र रजनी थी। हर कड़ी में यह जुझारू और इंसाफ पसंद स्त्री पात्र किसी न किसी सामाजिक, राजनीतिक समस्या से जूझती नज़र आती थी।
प्रस्तुत अंश भी व्यवसाय बनती शिक्षा की समस्या की ओर हमारा ध्यान खींचता है।